नमस्कार दोस्तों, StartUp Shouter में आपका स्वागत है और आज हम बात करने वाले हैं कि micro comb kya hota hai. अभी हाल ही में एक इन्वेंशन हुआ है ऑस्ट्रेलिया में, जिसमें कि हमारी ये स्विनबर्न, मोनाश और आरएमआईटी यूनिवर्सिटी, तीन यूनिवर्सिटीज़ ने मिल के एक छोटी सी चिप बनाई है जो कि बहुत तेज़ी से इंटरनेट को ट्रांसफ़र कर सकती है। आप इसके बारे में सुन रहे होंगे या फिर हो सकता है आगे आने वाले एक दो साल में आपको ये नॉर्मल जगहों पे यूज़ करने, I mean uses में दिख जाए, हो सकता है, मैं कुछ कह नहीं सकता इस बारे में। पर अभी के लिए आपको ये जानना ज़रूरी है कि ये क्या है और ये कैसे काम करता है और इसका आगे क्या फ्यूचर हो सकता है। तो सबसे पहले बताते हैं कि ये क्या है। मैंने आपको बताया ये एक चिप है, बहुत ही छोटी सी चिप है जो कि internet speed को बहुत तेज़ कर सकती है। और कितना तेज़ ये जानने के लिए आप ये समझ लीजिए कि इस पर भी हाल ही में एक टेस्ट हुआ है जिसमें इसने 44.2 टेराबाइट पर सेकेंड ट्रांसफ़र स्पीड दी है। इतना डेटा इसने ट्रांसफ़र किया है एक सेकेंड में। अब समझने के लिए कि 44.2 टेराबाइट कितना होता है, ऐसे समझिए कि अगर आपके फ़ोन में एक एमबीपीएस की स्पीड आ रही है तो आप एक एच डी पिक्चर को लगातार बिना रुके हाई क्वालिटी में देख सकते हैं। अब ऐसे 1024 एमबीपीएस मिला दिए जाएँ तो एक जीबी बनता है और 1024 जीबी मिला दिया जाए तो एक टेराबाइट बनता है। और ऐसे 44.2 टेराबाइट को ये एक सेकंड में ट्रांसफ़र कर सकता है। अब इनका कहना है, रिसर्चर्स का कहना है कि ये थाउजेंड मूवीज़ को एक सेकंड में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। ये तो इसकी पूरी कैपेबिलिटीज़ है। अब बात करते हैं कि ये काम कैसे करता है। एक सॉलिटॉन क्रिस्टल है जिस पे ये वर्क करता है। अब उस क्रिस्टल की खासियत क्या है कि वो 80 प्रकार की यानी 80 प्रकार की वेवलेंथ क्रिएट कर सकता है और हर वेवलेंथ अलग डेटा ट्रांसमिट कर सकता है on the same time on the same cable. अब ये केबल कौन सा यूज़ करते हैं? ऑप्टिकल फाइबर केबल। अगर आपको नहीं पता ओएफसी क्या है तो हम उसके ऊपर एक अलग video बना देंगे आगे चल के। तो ये सेम वायर को यूज़ करता है, एक छोटी सी चिप है। आप बस ऐसा सोचो कि जितना भी हमारा ये टेलीकॉम सेक्टर है उसमें जितने भी ओएफसी हमारे टेलीकॉम सेक्टर ने बिछा रखे हैं ज़मीन के नीचे, अगर उसमें ये एक चिप को यूज़ कर ले डेटा ट्रांसमिटिंग के लिए तो वो उसकी पावर को बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ कर सकता है और सेम टाइम पर बहुत ज़्यादा डेटा को ये ट्रांसफ़र कर सकता है, जिसका बहुत सारा फ़ायदा होने वाला है। सबसे पहले तो कम्युनिकेशन सेक्टर में बहुत बड़ा इसका प्रॉफिट दिखने वाला है कि अभी जैसे हम लोग हम लोग को स्पीड थोड़ी सी स्लो मिलती है या फिर उतनी नहीं मिल पाती है, आगे चल के बहुत ज़्यादा तेज़ होने वाली है आगे आने वाले दो तीन साल में। और तो और इससे हमारा जो क्लाउड मैसेजिंग है, क्लाउड बेस्ड ऐप यूजेज है, वो सब बहुत ज़्यादा तेज़ होने वाला है। क्योंकि अब क्या होता है कि हर इंसान अपने अपने घर में कंप्यूटर में अच्छा खासा रैम, अच्छी खासी प्रोसेसर तो लेगा नहीं, ले भी सकता है, पर जब internet speed बहुत ज़्यादा तेज़ होगी, इतनी तेज़ कि आपको लगे ही ना कि आपके कंप्यूटर में वो हार्डवेयर है ही नहीं, वो आप क्लाउड से यूज़ करो। सोचो इतना तेज़ रहेगा तो आप अपने पास हार्डवेयर रखोगे या फिर आप रेंट पे हार्डवेयर लेके बस एक टीएफटी और कीबोर्ड रख के यूज़ करना चाहोगे। तो ये आने वाले समय में internet speed बहुत ज़्यादा बूम करने वाली है और ये टेक्नोलॉजी उसमें एक बहुत बड़ा रोल प्ले करने वाला है। अभी हाल ही में ये हुआ है तो मुझे लगा कि आपको ये बताना चाहिए कि ये कैसे काम करता है और कितना इसकी कैपेबिलिटी है। इसकी इन्फॉर्मेशन अभी उतनी ज़्यादा मार्केट में अवेलेबल नहीं है। जैसे जैसे ये और रिसर्च होती रहेगी वैसे वैसे और इन्फॉर्मेशन आती रहेगी। तो मैं भी आगे आने वाले वीडियोज़ में अगर इसकी और इन्फॉर्मेशन आती है तो मैं उस पर और video बनाऊंगा। video अच्छा लगा तो video को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को subscribe कर दीजिएगा। video देखने के लिए धन्यवाद।